सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे हमें वाटसेब मार्केटिंग सॉफ्ट्यूर का यूज करना है जो कि एक न्यू ट्रेंड बन चुका है डिजिटल मार्केटिंग का तो इसके लिए सबसे पहले हमें सॉफ्ट्यूर को इंस्ट्ल करना जैसे जैसे ही आप सॉफ्ट्यूर डाउनलोड करेंगे परचीस करने के बाद तो आपके पास एक ऐसी फाइल मिलेगी उसको एक्सट्रेक्ट करके इंस्ट्ल करना है और जैसे ही आप ये software को install कर लेंगे तो उसमें आपका ये .exe file होगी इसको आपको install करना है और simple वस next next करते जाएगे और simple install हो जाएगा ये उसके बाद finish पर click कर दीजिए तो final आपका install हो जाएगा इसके बाद आपको इस software को open करना है marketing के लिए तो आप ये देख सकते हैं इस type से कुछ interface दिखेगा software का जिसमें आपको जैसे ही आप open करेंगे software को तो starting में आपको red color में not ready top right corner पर लिख कर आएगा not ready because अभी इसके साथ WhatsApp connect नहीं हुआ है तो WhatsApp connect करने के लिए हमें open WhatsApp जो first tab इस लेफट साइड में उस पर click करना होगा जैसे हम open WhatsApp पर click करेंगे तो हमारे सामने एक screen show होगी जिसमें QR code scan करने के लिए दिखाया जाएगा जैसे हम WhatsApp वेब का यूज़ करते हैं उसी type से इसमें भी हमें यूज़ करना है मॉवाइल से QR code को scan करना है और जैसे ही आप QR code को scan कर लेंगे तो loading थोड़ी सी होगी WhatsApp open होगा और उसके बाद आपका software ready हो जाएगा और software पर लिखकर भी आ जाएगा की ready आप देख सकते हैं आप टॉप राइट पॉनर में पहले note ready आया था red color में अब ready आगया गरीन कलर में उसके बाद अब सबसे पहले आप ये सबसे पहले तो इसके features देख लीजी open whatsapp tab से हम कर सकते हैं की whatsapp open new campaign tab से हम कोई भी campaign run कर सकते हैं numbers filter कर सकते हैं message received कर सकते हैं ये आप देख सकते हैं की messages आ रहे हैं नीचे side में send campaigns हम देख सकते हैं हमने कितने campaigns send किये हैं auto reply को हम set कर सकते हैं यहां से auto reply tab से on या off कर सकते हैं auto reply को और bulk message send करने के लिए marketing के लिए हमें whatsapp contacts importer पर जाना पड़ाएगा whatsapp numbers लिखा है यहां पर हमें import पर क्लिक करना है और हम file में से चार option से import करने के कोई भी option हम एक choose कर सकते हैं और file में से import हम कर लेते हैं और right side में first row में आप देख सकते हैं कि message one लिखा हुआ है वहाँ पर आप message लिख सकते हैं कोई भी message आप type कर सकते हैं जो भी आपको customers को भेजना है या campaign जो भी आपने रखा है उसका message यहाँ पर type कर सकते हैं और नीचे आप attach files and photos कर सकते हैं जिसमें pdf, photo या और कोई files आप add कर सकते हैं audio, video जो भी file आपको add करने हैं वो यहाँ से add कर सकते हैं और simple उसके बाद हमें send now पर click करना होगा और जैसे हम send now पर click करेंगे तो हमारे message याना शुरू हो जाएंगे जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं कि हमने context भी import कर लिए message भी हमने लिख दिया और एक photo लगा दिया हमने poster add कर दिया attach files में और अब हमें इस photo को और इस content को भीजना है हमें campaign run करना है तो हमें simple send now पर click करना है और message जाना start हो जाएंगे ये sending mode में दो options आएंगे एक safe mode एक blind mode safe mode अगर आपके contacts पहले से ये सभी save हैं तो आप safe mode कर सकते हैं नहीं तो आप blind mode के साथ continue कर सकते हैं और इस तरीके से आपके message जाना start हो जाएंगे तो आप देख सकते हैं 12, 12 बसके 24 minute पर ये campaign start किया है भीजना और देखिए 51 messages जाएंगे total और आप time check करना कितना time लगा 51 तो आप देख सकते हैं ये सभी message ले गए हैं और message भी आ गया your bulk has been done यानि सभी जितने भी हमने जो campaign run किया था bulk message का वो चला गया सभी के पास message पहुँच चुके होंगे 51 complete हो गए अब simple हमें यहां से close करके close करना है इसी type से आप कोई भी campaign run कर सकते हैं वो इसमें schedule भी कर सकते हैं send के लिए मानलो आपको ये campaign आज रन नी करना है दो दिन बाद रन करना है तो आप schedule कर सकते हैं date के साब से तो उस date को automatically वो campaign send हो जाएगा और आपके client के पास ये customers के पास message पहुंच जाया करेंगे तो काफी अच्छा ये software है अगर आपको इसकी ज़्यादा details जाननी है तो हम link के description में दे देंगे वहां से जाके आप आसानी से इस software के बारे में ज़्यादा information देख सकते हैं तो फिलाल इस वीडियो में अतना ही उम्मीद करते हैं कोई वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future map इसरी टाइप की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जूले रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस उजायार से सब्सक्राइबाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स